नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PKB EduGyan में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी। आज के video में गाइज यार आपको एक Punjab agriculture university से रिलेटेड न्यूज़ मैं देने वाला हूं। तो जो स्टूडेंट्स पंजाब से हैं या फिर Punjab agriculture university का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए, थोड़ा सा इसके अंदर बदलाव होने वाला है, हो सकता है, होने वाला है नहीं कह सकते हम, हो सकता है। The Punjab State Commission of Scheduled Caste today issued an order directing the Punjab government not to release funds to Punjab Agriculture University. तो भाई पंजाब स्टेट कमीशन जो है शेड्यूल कास्ट वालों के लिए, उन्होंने क्या कहा पंजाब गवर्नमेंट को कि Punjab agriculture university के लिए फंड्स रिलीज़ ना करें, कोई भी फंड रिलीज़ ना करें। तो इससे काफ़ी उसको मतलब नुकसान हो सकता है। अगर फंड रिलीज़ नहीं होंगे तो काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली बात हो जाएगी Punjab agriculture university Ludhiana को अगर कोई फंड गवर्नमेंट की तरफ से नहीं मिलता है। लेकिन इसका कारण क्या है, ये उन्होंने क्यों बोला है, इसीलिए बोला, ये देखिए, until it implements the reservation policy of the state government. तो नीचे की न्यूज़ अगर आप यहाँ पर पढ़ते हो तो यहाँ पर chairperson of Punjab State Commission of Schedule Caste Tajinder Kaur said Dalveer Kumar and others of the PAU SC BC Employee Welfare Association PAU Ludhiana had complained that PAU यानी कि Punjab Agriculture University has not implemented Punjab government reservation policy. तो पंजाब गवर्नमेंट की जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो PAU Ludhiana के अंदर इम्प्लीमेंट नहीं हुई है, या फिर ये उस पॉलिसी को फॉलो नहीं करती है, ये यूनिवर्सिटी जो है रिजर्वेशन पॉलिसी को फॉलो नहीं करती है। She said the part of commission had sought an action taken report from the PAU. In an affidavit, the registrar of PAU, Dr. R S Sidhu, said PAU neither comes under Punjab State SCBC reservation policy. तो भाई उसके रजिस्ट्रार जो है PAU के, वो बोल रहे हैं कि PAU Punjab State SCBC reservation की पॉलिसी के अंडर में नहीं आती है, और इन्होंने ये वही एक्ट उक्ट बताया है, पता नहीं किसके अंडर में ये नहीं आती है, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, आपके सामने है। तो भाई यहाँ पर यही मांग की गई है कि जब तक यहाँ पर जो रिजर्वेशन पॉलिसी गवर्नमेंट की है वो ये फॉलो नहीं करेंगे यूनिवर्सिटी वाले, तब तक इनको कोई भी फंड रिलीज़ ना किया जाए Punjab agriculture university Ludhiana के लिए। तो अभी तक तो यही न्यूज़ है, बाकी कोई इसके ऊपर अगर और चर्चा होती है या फिर रिजर्वेशन पॉलिसी के अंदर कोई बदलाव आता है तो आपको video time to time मिल जाएगी। बाकी यार गाइस उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। पसंद आई तो video को लाइक करें, शेयर करें। जल्द ही अगली video में मिलेंगे, तब तक के लिए ध्यान भी रखें। आपका दिन शुभ रहे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।